जिंदगी जैसे पहेली, जैसे कि कोई सहेली, जिंदगी जैसे कहानी, थोड़ी नई थोड़ी पुरानी, कभी चाबुक कभी चॉकलेट, कभी रौनक कभी धक्कम पेल। ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है, बट ऑलवेज रिमेंबर, लाइफ में कुछ भी हो सकता है।
ओहो, बस। दोस्तों, अगर एक तेल बेचने वाली साधारण कंपनी को अजीम प्रेमजी विश्व प्रसिद्ध आईटी कंपनी बना सकता है तो कुछ भी हो सकता है। अगर एक ट्रेवल एजेंसी का सेल्स एजेंट नरेश गोयल भारत की दूसरी सबसे बड़ी एयरलाइन बना सकता है तो कुछ भी हो सकता है। और अगर रेलवे प्लेटफॉर्म पर चाय बेचने वाला लड़का नरेंद्र मोदी इस देश की सरकार बना सकता है तो कुछ भी हो सकता है। स्वागत है आपका The Anupam Kher Show कुछ भी हो सकता है में। दोस्तों, शो के शुरुआत में मैं हमेशा उन लोगों का नाम लेता हूं जिनकी जिंदगी की उपलब्धि हमारे लिए एक प्रेरणा है। पर देखा जाए तो हर उस व्यक्ति की शुरुआती जिंदगी बहुत साधारण रही है। इन्होंने कुछ ऐसे ठोस निर्णय लिए जिनकी वजह से एक कामयाबी की सीढ़ी चढ़ते रहे। ऐसे निर्णय लेने का साहस एक बुलंद रवैये यानी एटीट्यूड से आता है। मेरी जिंदगी का रवैया हमेशा बहुत सादगी भरा रहा है, लेकिन मेरे जीवन में भी एक ऐसा समय आया जब मेरा गुरूर मेरा अहंकार बन चुका था। नब्बे के दशक में मैं अपने कैरियर की बुलंदियों को छू रहा था। उस जमाने में जावेद अख्तर साहब का एक जुमला था कि you can not make Hindi film without two things, film Rostock and Anupam Kher. मेरा मानना था कि अगर मैं फिल्मों में कामयाब हो सकता हूं तो मैं टीवी पर भी राज कर सकता हूं। उस अहंकारी सोच के चलते मैंने अपने सारे पैसे लगा दिए और वही हुआ जिसका डर था। मैं ऑलमोस्ट बैंकरप्ट हो गया। अपने घर के अलावा मेरे पास एक नया पैसा नहीं था, लेकिन मैं समझ गया कि इस प्रलय का मकसद मेरे अहंकार को मारना था और यहां से मैंने एक नए रवैये के साथ अपना जीवन शुरू किया और आज मैं उस मुकाम पर हूं जो सिर्फ एक सपना सा लगता है। इसलिए तो मैं हमेशा कहता हूं दोस्तों कि लाइफ में आज आज जो मेरे मित्र यहाँ आए हैं वो एक मिसाल है मेहनत की, दृढ़ निश्चय की और रवैये की। इनकी ज़िंदगी में अहंकार की कोई परिभाषा ही नहीं है। इन्होंने हमेशा अपने आप को विवादों से दूर रखा। आम आदमी के असली हीरो, द खिलाड़ी of the Hindi film industry, please welcome superstar Akshay Kumar. Super Akshay, आपको गले मिलकर बड़ा अच्छा लगता है। आपको आपको मुझे गले मिलकर अच्छा लगता है?
वो क्यों? पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि मुझे गले मिलकर आपको क्यों अच्छा लगा?
बिकॉज़ आपकी <laughs> नहीं, ऐसा कोई मेरे में आपकी गर्मजोशी जो है ना, और आपका जो एक ऑनेस्ट भाव विभोर है, वो दिल को छूता है, इसलिए अच्छा लगता है, और कोई रीजन नहीं है इससे पहले कि
नहीं, एक्चुअली मैं आ, मैं कई बार होता है किसी से गले मिलता हूँ या हाथ मिलाता हूँ तो मुझे बड़ी कोफ्त आती है कि you know I am sure आप लोगों में भी किसी ना किसी से होगा कि ऐसे मिलते हैं,
हेलो जी।
ये इतना इतना हाथ देने की क्या जरूरत है, आदमी पूरा देता है, क्यों है कि नहीं?
आप हर चीज शिद्दत से करते हो और मुझे वो बहुत अच्छा लगता है। मैंने आपके साथ 16 फिल्में की हैं, आपने पिछले 22 साल में कम से कम 120 फिल्में की हैं, और उससे पहले आपने बहुत कुछ किया, बहुत सारे पापड़ बेले हैं। आपका बावर्ची होना, कुक होना तो शायद सबको पता है, लेकिन मैंने पता किया है कि आप बांग्लादेश में भी काम करते थे, ढाका में, आप कैलकाटा में भी काम करते थे, और आप मोहम्मद अली रोड पर कुंदन की ज्वेलरी भी बेचते थे, दिल्ली से लेकर।
जी, दिल्ली से लेके दिल्ली से लेके आता था, वहां बेचता था।
उन दिनों के बारे में बताइए। देखिए, बैंकॉक के बारे में तो बहुत सारे लोगों को पता है।
आ, सर ऐसा है कि आ,
आपने पढ़ाई की, कितनी पढ़ाई की आपने? नहीं नहीं, कोई उसकी फिक्र मत करिए, मैं बहुत बार फेल भी हो चुका हूं।
नहीं नहीं मुझे कोई फिक्र नहीं है। मैं मैं एक गलत एग्जाम्पल नहीं देना चाहता लोगों को कि पढ़ना आ, मेरे हिसाब से बहुत बहुत अच्छी बात है, लेकिन कम से कम इतना पढ़ लेना चाहिए कि इंग्लिश आती है, हिंदी आती है, दो दूनी चार आता है, हिस्ट्री के बारे में पता होना चाहिए, दुनिया गोल है ये पता होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, इतना पढ़ लेना चाहिए।
अच्छा।
आ, मैं उतना पढ़ लिया था, आ, उससे आगे नहीं पढ़ पाया क्योंकि आ, मुझे सर मुझे इतना शौक नहीं था पढ़ाई का।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
आ, मैं किताबों को देखता था, मुझे नींद आ जाती थी, पता नहीं क्या था।
अच्छा।
और एक अच्छी बात भी थी कि जब सोना होता तो किताब पढ़ लेता था, एक पन्ना पढ़ते ही नींद आ जाती।
अच्छा। <laughs>
तो आ, लेकिन my father used to always tell me, Akshay बेटा आ, इतना पढ़ लेना कि ताकि कभी किसी के सामने खड़ा हो तो बात कर सके।
हाँ।
मेरे father की इच्छा थी कि मैं पढ़ूं, बहुत पढ़ूं, और मेरे father लेकिन ये भी जानते थे, मैं कहता हूँ मेरे father जैसा सबको father मिले। मैं इतनी इतनी बड़ी बात कह रहा हूँ क्योंकि उन्होंने मेरे को मुझे हमेशा समझते थे।
मैंने
वो जानते थे कि मुझे स्पोर्ट्स में दिलचस्पी है।
हम्म।
ठीक है बेटा, तू जितना पढ़ना है तू उतना पढ़, लेकिन स्पोर्ट्स में करना है ना, मैं तेरे साथ हूँ।
हम्म।
मेरे साथ वॉलीबॉल खेलने चलते थे, किसी के भी पिताजी आते नहीं थे देखने, लेकिन मेरे father हमेशा रहते थे। He used to act like a water boy, मतलब सबके लिए पानी लेके जाना, ऑपोजिट टीम वाले को भी पानी पिलाते थे।
वाह।
तो मतलब आज मैं समझता हूँ मेरे अंदर अगर स्पोर्ट्स के लिए इतना जज्बा है, इतना प्यार है, तो उन्हीं की वजह से है, क्योंकि उन्होंने मुझे कभी रोका नहीं, किसी बात पे टोका नहीं। ये अगर वो चाहते तो मुझे कहते पढ़ाई के अंदर घुस, और मेरा दिमाग इतना नहीं था, मैं नहीं इतना पढ़ सकता था, मुझे नहीं मज़ा आता था पढ़ने में इतना। ठीक है, मैंने उतना पढ़ लिया, मैंने बारहवीं कर ली बस, उसके बाद मैं नहीं पढ़ पाया। मुझे स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स, सारा दिन खेलना, सारा दिन खेलना, सारा दिन खेलना। And that part my father understood it very well. He himself was an accountant and उन्होंने कभी फोर्स नहीं किया मुझे।
hmm. फैंटास्टिक। तो आपने पढ़ाई जितनी भी कर सकते थे आपने की, उसके बाद आपने क्या किया, आप कहाँ गए?
उसके बाद then I went to Bangkok.
Hmm.
Bangkok चला गया क्योंकि वही सबसे सस्ता मजबूत टिकाऊ देश था जहाँ मैं कुछ मार्शल आर्ट सीख सकूँ एंड वी कुड अफोर्ड. और तभी बाईस हज़ार रुपये की टिकट होती थी जाने के लिए, जा, आने जाने के लिए।
अच्छा।
मुझे अभी भी याद है कि क्योंकि वो बाईस हज़ार में भी अठारह हज़ार मेरे पिताजी ने किसी से लोन लेके किया था, तो वही देन मुझे भेजा गया था। So that's it.
आपके पिताजी आपको एयरपोर्ट पे छोड़ने आए थे?
हाँ जी, आए थे, बिल्कुल आए थे।
क्या what is that one lesson that he gave you? Because अब मिडिल क्लास फैमिली में जब बेटा देश से बाहर जाता है तो बाप आमतौर पे कोई ना कोई ऐसी बात कहता है जो मन में रह जाती है। व्हाट व्हाट उन्होंने क्या बोला था आपसे?
मुझे मतलब कोई ऐसा कोई लेक्चर वेक्चर तो नहीं दिया था मुझे, बस आ, बस इतना ही कहा था, बेटा ध्यान रखना अपना और सीखना उधर और मस्ती कम करना, क्योंकि सब जानते हैं कि बैंकॉक एक मस्ती वाली जगह है।
हम्म।
और आ, तो बेटा अपना आराम से रहना और काम करना।
और बॉम्बे में आपको पता लग गया था कि आपको एक वेटर की
हाँ, एक वेटर की नौकरी मिल गई है क्योंकि मुझे कोई कोई ना कोई नौकरी तो करनी थी, आ, कुछ ना कुछ करने के लिए, तो वो एक नौकरी मिल गई थी और घर भी मिल गया था।
जी।
वो, वो उसी रेस्टोरेंट के ऊपर छोटा सा एक घर था जहाँ पाँच छः लड़के साथ में रहते थे हम लोग।
हाँ। You remember the name of that restaurant?
उसका नाम था metro guest house.
Metro guest house. और आप पहुंच गए वहां पर वेटर बन के।
हाँ जी, मैं वहाँ चला गया तो वहाँ मैंने काम करना शुरू किया। तो सुबह मैं सारा दिन काम करता था, शाम को थाई बॉक्सिंग के लिए रोड के ऊपर ही सीखता था।
फिर कहाँ गए आप?
उसके बाद फिर मैं ढाका चला गया, ढाका में काम करता था।
बैंकॉक में कितने अरसे पर रहे थे आप?
मैं चार पाँच साल उधर था, चार पाँच साल था फिर, लेकिन वापस भी आया करता था।
चार पाँच साल वहां रहे।
मैं एक्चुअली काम करता था कैलकाटा, ढाका, ढाका, बैंकॉक।
बैंकॉक।
पता वो लोग होते हैं ना, I am sure कई लोग,
दिल्ली से बहुत सारे लोग जाते हैं ऐसा काम करने के लिए, कपड़े का काम करते हैं।
हाँ, लेकिन कैलकाटा से ज़्यादा जाते हैं क्योंकि कैलकाटा से बैंकॉक ज़्यादा नज़दीक है और वहाँ से टिकट जो थी उस वक्त चौदह हज़ार की थी।
अच्छा। हाँ। टिकट के मिडिल क्लास के लोगों को टिकटें कितनी याद रहती है ना, है ना?
सब सब याद है, सारी याद है मुझे उस वक्त के सारे जितने भी पैसे थे उस वक्त सब सब याद थे।
क्योंकि बहुत मेहनत से निकलते थे पैसे।
उस वक्त एक फॉर्म भी होता था, P form, I don't know अभी लोगों को पता है कि नहीं, क्योंकि मैं कैलकाटा में I used to work in a travel agency, तो उसके अंदर मैं काम करता था, तो पी फॉर्म भरना, फिर वीज़ा लेके आना, टिकटें लेके आना, तो वो सब करता था।
अच्छा।